नमस्कार दोस्तों मैंना में संदीप और आज किस वीडियो में मैप लोग को किसी भी डेट मोईल को किस तरह step by step solve करना होता है ये method मैं आप लोग के साथ आज किस वीडियो में share करने जाड़ा हूँ देट मोईल को solve करने के जो method होता है वो आरिक का अलग-अलग हो सकता है लेकिन मैं जिस method से देट मोईल को solve करता हूँ उन में से कुछ method मैं आप लोग को आज किस वीडियो में बतने वाला हूँ दोस्तों पहले याँ पे date problem की बारे में discuss करेंगे date यानि जो phone पूरी तरीकी से बंद हो जाते है वो दुबारा चालू नहीं होते है इसी को हम date problem बोलते है और ये date problem का reason hardware से भी हो सकता है और software से भी हो सकता है या फिर software hardware combination problem की वाज से भी हो सकता है दोस्तो software problem क्या है और hardware problem क्या है जो लोग ये नहीं जानते है मैं उन लोग को यहाँ पे insert में बता देता हूँ software problem के वास से यानि जिस phone का operating system craft हो जाते है या फिर operating system missing होने के वास से जो phone date हो जाते है इसको हम लोग software problem के वास से date problem मानते है बाकि इस problem को हम लोग कैसे find out कर पाएंगे और इसका solution क्या है बो भी हम इसी वीडियो में ही जानेंगे अभी हम बात करेंगे hardware problem के वास से जो phone date होता है उसके बारे में hardware यानि phone के अंदर जितने भी सारे पार्ट है जैसे IC, transistor, register, capacitor, diode इसके लिए बाप phone के अंदर battery के साथ साथ जो भी physical part है यह सारे hardware है और hardware problem के वास से phone date होता है इसका example जैसे कोई phone अगर पानी में गिरा है और पानी में गिरने की वास से उसका power IC अगर खराप हो चुका है तो इसी को hardware problem बोलते है तो hardware की वास से जो phone date होते है इसके बारे में हम इसी वीडियो में ही आगे बात करेंगे अभी हम बात करेंगे software और hardware की combination के वास से जो phone date होते है उसके बारे में तो दिखिए दोस्तो hardware और software combination यानी एक phone को चालो होने में software और hardware दोनों का ही जुरूत है यहाँ पे hardware यानी उसका component और software यानी जो उसके अंदर operating system file है वो तो REC Mobile में इस operating system file को रखने के लिए एक memory IC लगा रहता है जिसका type EMMC या फिर EOFS हो सकता है बाकी next generation में इसका और भी कुछ type आ सकता है तो phone अगर software के वास से date होता है तो उसको simply USB data cable के थुरू flash करके हम उसको solve करते हैं कई बार क्या होता है दस्तो USB data cable के थुरू flash करने से phone flash नहीं होता है उसमें error आ जाते है या फिर कुछ condition में हमारा USB cable detect है नहीं करते है तो इस condition में हम memory IC को खोल के या फिर ISP के थुरू programming करके उस problem को solve करते हैं इसी सारे process को हम या पे software और hardware combination बोलते है फिलाल के date में जो market में latest phone आ रहा है और इसमें से जो phone date होता है तो उसमें से 90% phone जो date होता है वो hardware problem के वार से फ़ट होता है और बाकी 10% जो date होता है वो software से भी हो सकता है और software hardware combination problem के वार से भी phone date हो सकता है तो चले ही हम जानते हैं हमारे पास अगर कोई phone date condition में आता है तो उस problem को किस तरह step by step देख कर problem को find out करके उसको resolve करना है अभी हम जानेंगे दोस्तो हमारे पास अगर कोई भी date phone आता है repair होने के लिए तो सबसे पहले हम उस phone की कुछ basic inquiry करेंगे उसका reason पता करने की कोसिस करेंगे customer से किस कारण के वाँ से phone date हुआ है या फिर cup date हुआ है जैसे अगर customer बोलता है कि phone पानी में गिरने के बाख से phone date हुआ है तो इस condition में हम phone को एक बाद watch करके देखेंगे या फिर customer बोलता है कि phone गिरने की वाण और देख करेंगे तो इसके लिए हम phone के आदश से चार्ज करने के बाद भी फोन में चार्ज भी नहीं होता है और जब फोन को चेक करते हैं तो फोन बंद होके परे रहते हैं तो यह जो रिजन है यह तीन करम के वासे होता है जैसे जिस टेम फोन को कास्टमान ने चार्जिंग पे लगाया था उस टेम हो सकता है फोन का नहीं हुआ और इसके साथ-साथ अगर फ़ेक चर्जिंग की इसू है और फान में चार्ज इंसाइट करते है तो इसमें तो चार्जिंग 20 होता है लेकिन बैटरी बैकप की percentage increase नहीं होता है और हफसोट की वासे बैटरी में जो भी charge था वो कुछ टेम ऐसे ही रहने की वासे charge पुरा खतम हो जाते है और phone पुरा date हो जाते है इसका इतिन नंबर कारण कुछ customer ऐसा करता है कि जादा इंप्यार charger से charge करते है या फिर कोई भी copy charger से charge करने पर phone उसका अपने डेट हो जाता है तो इस condition में जादार charging AC plus power AC खराब होने के वासे phone डेट हो जाता है तो इस तरह हम अगर customer से inquiry लेंगे तो phone को repair करने में बहुती आसान होगा दोस्तो customer को अगर पता नहीं है कि इस कारण की वासे उनका phone डेट हुआ है तो मैं भी आप लोगो बतने जा रहा हूँ किस तरह आप किसी भी date mobile को step by step देखकर उसको repair करेंगे तो इसके लिए हम सबसे पहले phone को open करेंगे और इसके बाद हम mobile motherboard से बैटरी करेंटिंग को disconnect करेंगे और इसके बाद mobile motherboard बैटरी करेंटर की प्लास और माइनस में मिटार से रिडिंग लेंगे अगर हम इसमें कोई sorting बगरा देखने को मिलते है तो उसको हम fix कर देंगे और जो phone sorting की वासे date हो जाते है उस phone को किस तरह step by step repair करना होता है मैं इसक बैटरी में 3.7 से लेकर 4.2 वोल्ट की बीच में कोई अगर voltage हमारा मिल रहा है तो मान लेजिए वह battery phone को on करने का लायक है और अगर बैटरी का voltage 3.7 से नीचे है तो उससे phone on ना भी हो सकता है और अगर बैटरी पूरी तरक से discharge हो चुका है तो इसके बैटरी को boost करना पड़े से मिलते है जिससे आप लोग battery को boost कर सकते हो या फिर आप चाहे तो DC power supply से भी battery को boost कर सकते हो और आप अगर without battery booster without DC power supply only एक charger की मान से battery को किस तरह boost करना है यह आप जानना चाहते है तो मैं इसके बारे में already वीडियो बना के रखा हूं आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते है तो बैटरी अगर पूरी तरह किसे discharge हो चुका है और आपने battery को charge किया है या फिर आप नया battery लगा रहा है फिर भी phone on नहीं हो रहा है तो इस condition में हम mobile motherboard को अच्छे से clean करेंगी क्योंकि कई वर क्या होता है दोस्तों मैं ऐसे भी problem को solve किया हूं PCB में कुछ component की बीच में थोर अपना सा carbon जमा है और phone हमारा on नहीं हो रहा है और जब मैंने उस carbon को clean कर दिया तो phone हमारा on होने लगा तो आप अगर कोई date phone को repair करने के लिए open किया है तो PCB को आप जुरूर clean किया करें फास्ट में ये सब देखने के बाद अभी हम जाएंगे next step की तरप next step पे हम देखेंगे power switch और charging connector को मैं इन दोनों की बात क्यों कर रहा हूं कई बार कुछ फोनों में ऐसा भी देखने को मिलते है फोन की charging connector भी खराप है और phone का power switch भी खराप है तो ऐसे में क्या होगा दोस्तो फोन में अगर थोड़ा बहुत charge है फिर भी phone on नहीं होगा और phone में charging cable connect करने पार भी phone म नहीं होगा इस condition में हम phone को date समझेंगे तो यह आप check जरूर करें दोस्तों जो भी phone hardware problem के वासे date होता है लगबग जातर phone इनी सारी कारण के वासे phone date होता है जो मेनी आप बात किया है अभी हम बात करेंगे कुछ phone में ऐसे problem देखने को मिलते हैं उनमें sorting भी नहीं है और battery में भी charge है फिर भी phone on नहीं होता है तो इस condition में हम क्या करेंगे phone को computer के साथ data cable के तुरू connect करेंगे और device measure को check करेंगे अगर हमें इसमें कोई auto ports हो रहा है जैसे qualcomm, media tech तो इस condition में phone को flash करेंगे और अगर flashing में कोई error आता है flashing नहीं हो रहा है तो ऐसे में storage IC का भी problem हो सकता है जिसक phone date होने का और भी कही तरह की reason हो सकता है hardware और software में मैं कोसिस करूंगा इसके उपर एक practical के साथ वीडियो लाने की तो दोस्तो आज किस वीडियो में इतना ही मिलते हैं बहुत जलत इक नए वीडियो के साथ इस वीडियो को पूरा दिखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्य बाद